बच्चों, आज की इस वीडियो में देखेंगे कक्षा छः विषय विज्ञान atgrade abhyas pustika 2024-25। आज की वीडियो में देखने वाले हैं अध्याय दस। अध्याय दस में है चुंबकों द्वारा मनोरंजन। तो चलिए आगे चलते हैं, इसको जो है आप देख लीजिए, पढ़ लीजिएगा और यहाँ पे आपको लिख लेना है, इसे भर लीजिएगा। इसके बाद आता है आपका बहुविकल्पीय प्रश्न, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी वस्तु चुंबक को अपनी ओर आकर्षित करेगी? तो आपको उत्तर में करना है लोहे का टुकड़ा। क्वेश्चन है, छड़ चुंबक के ध्रुव कहाँ होते हैं? तो आपको उत्तर में करना है दोनों सिरों पर। इसके बाद नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से चुंबकीय पदार्थ है, तो आपको करना है निकिल। इसके बाद आता है आपका चुंबक के समान ध्रुवों के समीप लाने लाने पर होगा, तो आपको उत्तर में करना है सदैव प्रतिकर्षण। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, दिए गए स्थानों में से रिक्त चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे आपको खाली स्थान भरना है, तो पहले में भरना है आपको चुंबकत्व और दूसरे में भरना है आपको उत्तर दिशा, उत्तर दक्षिण, तीसरे में भरना है आपको दिक्सूचक और चौथे में भरना है आपको चुंबकीय और पांचवें में भरना है आपको चाप, पांचवें में भरना है आपको मैग्नेटाइट। तो आप इस तरह भर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक दूसरा में है, चुंबक किसे कहते हैं, यह कितने प्रकार के होते हैं, उनके नाम लिखिए। तो आपको उत्तर में करना है वे पदार्थ जो लोहे को अपनी ओर खींचते हैं चुंबक कहलाते हैं। चुंबक दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक चुंबक और कृत्रिम चुंबक कृत्रिम चुंबक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है तीसरा में है, यह वृत्ताकार चुंबक में दो ध्रुव होते हैं। आपको उत्तर में करना है हाँ, वृत्ताकार चुंबक में दो ध्रुव होते हैं। चौथा क्वेश्चन है, चुंबक के दो टुकड़े होने से उसके चुंबकत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आपको उत्तर में करना है चुंबक के दो टुकड़े होने से उसके चुंबकत्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक पांचवा। पांचवा में किन कारणों से चुंबक अपना गुण खो देता है? आपको उत्तर में करना है चुंबक को गर्म करने, हथौड़े से पीटने तथा ऊंचाई से गिरने पर वह अपना गुण खो देती है। नेक्स्ट आता है आपका छठवें में है, चुंबकीय सुई को बंद डिब्बी में क्यों रखा जाता है, कारण बताइए। तो आपको उत्तर में करना है क्योंकि चुंबकीय सुई अपने चुंबकीय गुण के कारण किसी चुंबकीय पदार्थ से आकर्षित होकर खो सकती है। नेक्स्ट आता है आपका लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक सात में है, चुंबकीय पदार्थ एवं अचुंबकीय पदार्थ को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। तो आपको उत्तर में करना है वे पदार्थ जो चुंबक को अपनी ओर आकर्षित करते हैं चुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं, जैसे लोहा, निकिल, कोबाल्ट। दूसरा है वे पदार्थ जो चुंबक को अपनी ओर आकर्षित नहीं करते अचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं, जैसे रबर, प्लास्टिक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका आठवें में है, लोहे के आयताकार टुकड़े से चुंबक बनाने की विधि को चित्र सहित समझाइए। तो यहाँ पे देख लीजिए, आपको इस तरह से चित्र बनाना है।
और आपको लिखना है, चुंबक का कोई एक ध्रुव लोहे के पत्ती के एक सिरे पर रखिए। चुंबक को बिना हटाए इस पत्ती के दूसरे दूसरे से तक, दूसरे तक ले जाइए। इस प्रक्रिया को लगभग तीस से चालीस बार करके लोहे की पट्टी को चुंबक बनाया जा सकता है। नौवां में है चुंबक की पांच प्रमुख विशेषताएं लिखिए। पहला विशेषता है चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव। दूसरा है समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण होता है। तीसरा है आसमान ध्रुवों आसमान ध्रुवों में आकर्षण होता है। चौथा है यह चुंबकीय पदार्थ को अपनी ओर आकर्षित करता है। पांचवा है चुंबक को गर्म करने पर वह अपना गुण खो देती है। नेक्स्ट आता है आपका दसवें में है छड़ चुंबक को सुरक्षित रखने के लिए क्या उपाय करेंगे? तो आपको दसवां का उत्तर करना है, उनके जोड़ों के असमान ध्रुवों को पास पास रखेंगे, उनके बीच में लकड़ी का टुकड़ा रखेंगे। नेक्स्ट आता है आपका ग्यारह में, अगर किसी लकड़ी के टुकड़े के ऊपर चुंबक की परत चढ़ाई जाए क्या वह चुंबक की भांति कार्य करेगा? आपको उत्तर में करना है हाँ, वह भी चुंबक की भांति कार्य करेगा। नेक्स्ट आता है आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक बारह में है, स्वतंत्रता पूर्वक लटके हुए चुंबक से दिशाओं की पहचान कैसे की जाती है, एक प्रयोग के माध्यम से स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पे देख लीजिए, इस तरह से ये चित्र बना है और आपको लिखना है। चुंबक को धागे से बांधकर एक स्टैंड की सहायता से लटका लटका लिया जाता है। फिर हम इसे घुमाते हैं। जब यह रुकता है तो हम देखते हैं कि यह उत्तर दक्षिण में ही रुकता है। तो आपको इस तरह करना है बारह का उत्तर। इसके बाद तेरह में है, हमें कुछ विद्युत उपकरणों को चुंबक के पास न रखने की सलाह क्यों दी जाती है? अपने दैनिक जीवन में उपयोग के ऐसे उपकरणों की सूची बनाइए जो चुंबक के प्रभाव से खराब हो सकते हैं। आपको उत्तर में करना है टेलीविज़न, मोबाइल, सीडी और कंप्यूटर जैसे विद्युत उपकरणों के अंदर चुंबकीय भंडारण चुंबकीय भंडारण उपकरण होते हैं। जब हम इन उपकरणों के पास बाहरी चुंबक लाते हैं तो बाहरी चुंबक उपकरणों के चुंबकीय घटकों के साथ हस्तक्षेप करेंगे और जिससे वे खराब हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका प्रश्न क्रमांक चौदह। चौदह में दो चुंबक के बीच किस स्थिति में आकर्षण होता है तथा किस किस स्थिति में प्रतिकर्षण, उदाहरण के माध्यम से समझाइए। तो आपको उत्तर में करना है, तो देख लीजिए इस तरह से आपको जो है ये बना है, इसको देख के आपको समझाना है और लिखना है। लिखा है, जब दो चुंबकों के आसमान ध्रुव पास आ जाते हैं तो उसमें आकर्षण होता है, लेकिन जब दो चुंबकों के समान ध्रुव पास आते हैं उसमें उनमें प्रतिकर्षण होता है। तो आप इस तरह से कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका प्रश्न क्रमांक पंद्रह। पंद्रह में है आपको एक लोहे के पत्ती पत्ती दी गई है, आप इसे चुंबक कैसे बनाएंगे? आपको उत्तर में करना है, सबसे पहले लोहे की एक पट्टी को मेज पर रखते हैं, फिर छड़ चुंबक का कोई एक ध्रुव लोहे के पट्टी से एक सिरे पर रखते हैं। चुंबक को बिना हटाए इसे पट्टी के दूसरे सिरे तक ले जाते हैं। इस प्रक्रिया को तीस से चालीस बार दोहराया जाता है। इस प्रकार लोहे की पट्टी को चुंबक बनाया जाता है। इसके बाद आता है आपका प्रोजेक्ट कार्य वन। प्रोजेक्ट कार्य वन पहला है। पहला क्वेश्चन में लिखा है, अपने आसपास पाई जाने वाली वस्तुओं में से चुंबकीय तथा अचुंबकीय पदार्थों को छांटकर उन्हें सूचीबद्ध करें तथा वस्तुओं के चित्र स्क्रैप बुक में चिपकाइए। तो आपको इस तरह से लिख लेना है। इधर लिखा है चुंबकीय पदार्थ, अचुंबकीय पदार्थ, कूलर, मिक्सी, पंखा, कैंची, कुल्हाड़ी, चम्मच, टिफिन, ये चुंबकीय पदार्थ हैं। अचुंबकीय में लकड़ी, प्लास्टिक, तांबा, कागज़, एल्यूमीनियम, रबर, पत्थर। तो जो है चुंबकीय अचुंबकीय पदार्थों के नाम इस तरह आपको लिख लेने हैं। ये था आपका लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।